एक और चीज़ यार मैं आपको ना यहाँ पे बतानी भूल गया, ये जितना भी जैसे पोर्शन होता है ये एक टाइम पे कोई हाफ एन आवर का शूट नहीं होता, हाफ एन आवर में सब कुछ कंप्लीट नहीं हो जाता, चार घंटे भी होते हैं, पाँच घंटे भी होते हैं, ज़्यादा भी लग जाते हैं। एक और जब एपिसोड आएगा मैं उसमें बताऊंगा कि हमें उस शूट में कितना टाइम लगा था, बहुत लंबा शूट था यार वो, हमारा जितने भी टाइम हम वहाँ पे रहे सबसे लंबा शूट वही वाला था। हाँ जी, यहाँ पे ना बहुत कुछ एडिट कर दिया जाता है, तो ये वाला क्वेश्चन तब पूछा गया था जब रतन और सुष्मिता जी की एंट्री हो जाती है, और ये वाला क्वेश्चन मुझसे I think ये सुदेश बेरी जी ने ही पूछा था। सुदेश बेरी जी ने मुझसे एक क्वेश्चन और पूछा था डॉरी के रिगार्डिंग, दहेज के रिगार्डिंग, कि सबसे क्वेश्चन हो रहे थे तो ये एडिट बहुत ज़्यादा कर देते हैं यार, एपिसोड को छोटा करने के लिए ना बहुत ज़्यादा एडिटिंग हो जाती है, तो ये वाला भी एडिट कर दिया। तो ये वाला जो क्वेश्चन था मुझसे पूछा गया था कि तुम डॉरी के बारे में तुम क्या तुम्हारा राय है, तो मैंने सिंपल सा कहा कि यार हम मैं डॉरी में बिलीव नहीं करता, तो मेरे को कोई डॉरी नहीं चाहिए। तो उन्होंने बोला कि नहीं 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 नहीं, हम देने की बात नहीं कर रहे, हम लेने की बात कर रहे हैं कि अगर तुम्हें डॉरी देनी पड़ेगी तो तुम उस चीज़ में कैसे बिलीव करते हो। तो मैंने सिंपल सा आंसर किया, मैंने कहा यार जब मैं ले नहीं रहा तो मैं देने के बारे में सोच नहीं सकता। तो मैंने सिंपल सा वहाँ पे यही वाला आंसर दिया कि ना मैं लूँगा और ना मैं दूंगा, सिंपल, that's it. तो ये वाला क्वेश्चन फिर से बार बार पूछते रहे, ये बैक एंड फोर्थ क्वेश्चन चलता रहा कि हाँ लेना देना लेना देना। मैंने कहा नहीं, जो हमारी मतलब कि फैमिली की भी जो शुरू से हमारा ट्रेडिशन रहा है कि हम डॉरी में नहीं बिलीव करते हैं, ना लेने में और ना देने में, तो मुझे कोई डॉरी में ना लेने में और देने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। अगर मैं नहीं ले रहा हूँ तो मैं देने में भी कोई उस चीज़ को ठीक नहीं मानता। जब ये वाला क्वेश्चन बैक एंड फोर्थ चल रहा था तो I think ये हितेन का कमेंट आया था कि तुम इसको इस तरह से जवाब दे सकते थे कि हाँ डॉरी में मैं बहुत सारा प्यार दूंगा, बट यार सीरियसली उस टाइम पे ना माइंड नहीं काम कर रहा होता, सारा जो माहौल बना होता है, सिचुएशन जो उनसी ऐसी क्रिएट की होती है, तो मेरे माइंड में सिंपल सी यही वाली बात आ रही थी और जो ब्रीफिंग हुई थी उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें जो माइंड में चल रही होती ना, तो इस तरह का जवाब भी नहीं आया था। बट जो सच है तो सच है, जो मेरा मैंने वहाँ पे कोई फेक नहीं कर रहा था, जो हमारा ट्रेडिशन है, जो हम जिस चीज़ में बिलीव करते हैं, मेरी फैमिली जिस चीज़ में बिलीव करती है, मैंने जो मेरे दिल में था, मेरी ज़ुबान पे वही था, मैंने वही कह दिया कि हम नहीं बिलीव करते इस चीज़ में। तो ये वाला क्वेश्चन वहाँ पे दिखाया नहीं गया, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये बिहाइंड द सीन इसको कह सकते हैं, बिहाइंड द सीन ये वाली चीज़ थी जो उनसी शो में नहीं दिखाई गई। उसके बाद आती है बारी दीपक पंडित की।
आप अपनी पगार में से देते
भाई दीपक पंडित आ, बहुत बढ़िया बंदा था यार, मैं तो शुरू से कहता हूँ कि
जी बिल्कुल, अब शुरू किया है मैंने देना क्योंकि मेरे जॉब लगी हुई अभी थोड़ा टाइम हुआ है।
और कंपनी आपको भाड़ा नहीं देती।
he was really nice guy. जितने भी कमेंट्स आते हैं दीपक के लिए बहुत
नहीं नहीं।
तो कंपनी आप भाड़ा नहीं देती तो हम आपको बेटी कैसे देते?
कमेंट आते हैं यार, तो दीपक बढ़िया बंदा था। अब दीपक के साथ भी यहाँ पे देखो जो सी ये ऑन स्क्रीन जो सा क्वेश्चन दिखाया गया या ऑन स्क्रीन जो सी वहाँ पे उससे बात कही गई कि भाई तुम्हारा अपना घर है फिर उसने कहा हाँ अपना घर है।
कि महिलाओं की बुच्चियां कैसे संभालोगे? आप खुद ही बताइए। जी बिल्कुल। आपको तो खुद सरेंडर कर देना चाहिए सरेंडर।
फिर साथ ही जो रिएक्शन देखो कि एकदम से टीवी पे कैसे दिखा देते हैं, झूठ बोल रहे हो तुम, झूठ बोल रहे हो तुम। फिर वो भी एकदम से बंदा घबरा जाता है, अरे मैंने कौन सा झूठ बोल दिया। फिर उसने कहा कि नहीं तुम्हारा घर नहीं है, तुम्हारे पिताजी का है। तो ऑब्वियसली तो उस टाइम पे ना बंदा एकदम से थोड़ा नर्वस हो जाता है। बट यहाँ पे जो उसी लोहा सिंह जी ने ये वाली बात कही ना, सुदेश बेरी जी ने ये वाली बात कही कि भाई तुम तो वहाँ पे रेंट पे रहते हो, गुड़गांव में जॉब करते हो, ऐसा नहीं हो सकता भाई, जहाँ जहाँ तुम जॉब करते हो वहाँ वहाँ तुम घर नहीं ले सकते। और स्लोली स्लोली ही बंदा राइज़ करता है, स्लोली स्लोली ही इंसान राइज़ करता है, वो देखता है कि हाँ मेरा फ्यूचर क्या है, अकॉर्डिंगली वो जहाँ सेटल होता है फिर अकॉर्डिंगली इंसान सोच भी लेता है कि हाँ मेरे को यहीं रहना है, मेरा यही फ्यूचर है, यहाँ पे मैं घर लूँ। अभी दीपक पंडित ने रिसेंटली, जैसे उसने कहा कि रिसेंटली वहाँ पे जॉब ज्वाइन की थी, तो स्लोली स्लोली इंसान सोचता है कि हाँ ठीक है। तो वहाँ पे यार वो चीज़ भी थोड़ी फ़नी हो गई थी, लोहा सिंह जी कह रहे थे कि तुम्हें तो सिलेंडर कर देना चाहिए, सिलेंडर कर देना चाहिए, अपने आप ही तुम्हें छोड़ देना चाहिए। तो ऐसा नहीं होता है। और ये वाली सारी चीज़ें जितने भी थे ना, ये शो में पहले सारी ऑडिशन के टाइम पे क्लियर हो चुकी थी, हर किसी को पता था कौन इंसान क्या करता है क्या नहीं करता है। तो ये जो भी चीज़ें हैं ना, जैसे लोहा सिंह जी ने, सुदेश बेरी जी ने जितनी भी चीज़ें कही, ये एक नर्वस करने के लिए भी ना, इंसान को जानबूझ के थोड़ा सा नर्वस करने के लिए भी होती हैं। ऐसे नहीं होता कि वो इंटेंशनली किसी इंसान को ऐसे कहना चाहते हैं या बोल रहे हैं। ये नर्व ये ना नर्वस करने के लिए भी होता है इंसान को थोड़ा सा कि हाँ वो देखें कि रिएक्ट कैसे करता है इस बात पे। इसके बाद बारी आती है शोएब की। अब इसमें देखना आप ना, मैं यहाँ पे इस तरफ या इस तरफ कहीं पे डाल दूंगा।
चलिए आप पिछवाड़े वाले खड़े हो जाए। जय हो।
अब ये जो क्लिप आप देखोगे ना, शोएब का फेस देखना यहाँ पे, शोएब के फेस पे कितना अग्रेशन है, और उस अग्रेशन का रीज़न वही है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना, जो ब्रीफिंग थी, जो ब्रीफिंग की गई।
अस्सलाम वालेकुम। जरा इधर आइए, यहाँ बैठ जाइए।
<laughs> बट लेकिन इसका अग्रेशन तो ऐसा लग रहा है ना कि जैसे ये इंसान का मर्डर ही कर देगा।
आप बताइए नाम। सैयद शोएब हुसैन साबरी।
वो अग्रेशन का चलो जो रीज़न है ना, वो रीज़न यही है कि हम सबको ब्रीफिंग ऐसी की गई थी कि आपको अग्रेशन शो करना है, अग्रेसिवनेस शो करनी है वहाँ पे कि आप में बहुत गुस्सा है, कि दिखाना है आपको कि हाँ हम हमें हमें भी बहुत जोश है, हमें बहुत गुस्सा है। तो वो वहाँ पे इसीलिए दिखाया गया था। और यहाँ पे जो सी फिर ये जितना भी आ, सुदेश बेरी जी ने शोएब के रिगार्डिंग कहा ना, एज के रिगार्डिंग कि अपना तुम वो दिखाओ, आईडी प्रूफ दिखा दो, या फिर तुम अपना वो दिखाओ, कोई टिकट दिखा दो, अगर तुमने कोई एडल्ट मूवी देखी उसका टिकट दिखा दो कि तुम हाँ बालिग हो। तो ये वाली चीज़ें हर कोई जितने भी आते थे ना, सेलिब्रिटीज़ आते थे, वो बोलते थे शोएब को लेके भाई ये तो अंडर एज लगता है, कि ये नहीं लगता कि हाँ ये बिलो एटीन ही लगता है। तो I think जितना ये पीछे से ना ब्रीफिंग भी की जाती है, जो ईयर पीस में ना बोल दिया जाता है कि हाँ आपको ऐसा बोलना है या ऐसा, या फिर थोड़ा बहुत शो से पहले ही वहाँ पे आने से पहले सबके बारे में थोड़ा थोड़ा ब्रीफ कर दिया जाता है, तो उसके बारे में ये सारी चीज़ें बोल दी गई थी। तो <laughs> यहाँ पे ना उसकी जब आ, आ, बोला गया शोएब को कि हाँ सुदेश बेरी जी साथ पंजा लड़ाना है <laughs> और जो यहाँ पे राहुल का कमेंट था ना यार, वो बहुत फनी था। कि राहुल ने बोला कि हाँ शोएब की शक्ल ऐसी हो गई थी और शोएब की पैंट गीली हो गई थी, वो बड़ा फनी था यार।
इंटरव्यू लेना शुरू किया तो उस समय शोएब की शक्ल देखने लायक थी। मुझे लग रहा था कि थोड़ी देर में उसकी पैंट गीली हो जाएगी।
और सच में यार वहाँ पे जब अभी सुदेश बेरी जी नहीं आए थे और जब ये वाली चीज़ें चल रही थी, ब्रीफिंग चल रही थी, या जब हमने सबने उनको देखा तो ऐसा माहौल बन गया था यार, सब थोड़ा सा डर जाते हैं, सहम जाते हैं कि यार कौन आने वाला है। जिस इंसान को आपने टीवी में देखा होता है आपको नहीं पता कि वो इंसान कैसा है। अब मैं यहीं पे ना आपको ये वाली चीज़ भी बता देता हूँ। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बताऊँगा जो सेलिब्रिटीज़ आते थे ना वो ऑन स्क्रीन वहाँ पे हमारे साथ कैसा बिहेव करते थे और जैसे कट होता था उसके बाद वो हमारे साथ कैसा बिहेव करते थे। अब जो सुदेश बेरी जी और सुष्मिता जी आ, जैसे कट हुआ ना यार, वो इतने फ्रेंडली थे ना, इतने नाइस थे ना, इतने प्यार से बात करते थे ना, और जो अग्रेशन अभी वो ऑन स्क्रीन हमें दिखा रहे थे, कैमरा के सामने जो दिखा रहे थे ना, टोटली ज़ीरो। जैसे कट हुआ ना, अब मुझे नहीं पता आप में से कितने लोग सुदेश बेरी जी को एज लोहा सिंह जानते हैं। मैं थोड़ा बहुत मुझे मतलब कि उनका पता था कि हाँ उस शो में उनका वहाँ पे लोहा सिंह क्या कैरेक्टर था, बट हम जो शुरू से बचपन से जो हम हम देखते आ रहे हैं ना उनको उनको हमने देखा है। अगर आपको याद होगा दूरदर्शन पे एक सीरियल आता था, उसमें वो रोल करते थे एज इंस्पेक्टर भारत। जैसे वो कट हुआ ना तो ऐसे जो हम सारे वहाँ पे जाके खड़े उनसे बात करने के लिए, उन्होंने बोला इंस्पेक्टर भारत, याद आया? तो सभी को एकदम से वो याद आया, अरे हाँ अरे हाँ, जिनको नहीं पता था। तो वो यार बहुत ही हम्बल, बहुत ही पोलाइट, बहुत ही अच्छा नेचर था। सुष्मिता जी का भी बहुत बढ़िया नेचर था, बहुत अच्छे से उन्होंने बात की जैसे ही वहाँ पे कट हुआ और जैसे ब्रेक हुआ पानी पीने के लिए, खाना खाने के लिए जैसे ब्रेक हुआ, तो उन्होंने बहुत अच्छे से बात की, बहुत पोलाइटली बात की, बहुत बढ़िया नेचर था यार। जैसे ऑन स्क्रीन तो जो हमें देख के लग रहा था कि यार बहुत गुस्से में है, बहुत गुस्सा उनके अंदर, कुछ नहीं यार, टोटली काम और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बहुत अच्छे इंसान थे यार, दोनों ही बहुत अच्छे इंसान थे। तो उसके बाद जो सी यहाँ पे आ, ये आर्म रेसलिंग हो रही है शोएब के साथ, तो शोएब की तो यार वहाँ पे उन्होंने बुरी तरह बैंड बजा दी, दोनों बार हरा दिया। और उसके बाद फिर ऑब्वियसली वो कहना ही पड़ा ना शोएब को कि हाँ कोई मर्द इंसान आया, उसने मुझे यानी कि हरा दिया, हरा दिया। उसके बाद नंबर आता है गौरव भाई का।
आप बताइए कि घूस खिलाई है किसी को?
गौरव भाई से यार जो ये सवाल पूछे ना, जितने भी ये क्वेश्चन पूछे गए गौरव भाई से, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे जो कमेंट आ रहे थे ना बाकी लोगों के, अभिमन्यु का कमेंट आया कि हाँ पैसे थोड़े कम कमा लो,
हाँ बिल्कुल करिए।
शराब पिलाई है।
ब्राइब दे रहे हो, ये कर रहे हो। यार जब बिज़नेस करते हो ना आप, मैं इस चीज़ को, चलो ब्राइब देना
बिल्कुल करिए।
और लिस्ट कितनी लंबी है ये बताइए।
एक गलत चीज़ है, बहुत गलत है, बट जब आप बिज़नेस करते हो ना कुछ चीज़ों के लिए, आपने इंडिया में हाल देखा ही है ना कि जब
जो याद आता है बता डालिए।
देखिए बिजनेस बिजनेस एक जंग है क्योंकि आज की डेट में इस जंग के अंदर सब कुछ चलता है और इंसान को इस जंग में सब कुछ करना पड़ता
हम बिज़नेस करते हैं तो कुछ चीज़ों में ये चीज़ें ना चाहते भी करनी पड़ती है। और गौरव भाई ने अगर वहाँ पे ना भी कह देते, किसी को नहीं पता लगना था, क्या हुआ अगर वो हर चीज़ के लिए ना कह देते कि हाँ मैंने कभी ब्राइब नहीं किया है, मैंने कभी ऐसा नहीं किया है।
जीने के लिए सर्वाइवल के लिए।
किसको क्या पता देना था, कुछ भी नहीं ना। ऑनेस्ट हैं बिल्कुल, वो एक सही जवाब दिए उन्होंने हर चीज़ के, बिल्कुल उन्होंने कुछ छुपाया नहीं, तो इसमें कुछ गलत नहीं है, जो उन्होंने कहा वो सही कहा।
तो जो आदमी देश का नहीं सोचता वो किसी और का क्या होगा? तुम्हें गौरव से कल ये बात कही मैंने तुम ब्राइब करते हो शर्म नहीं आती कि थोड़ा पैसा कम मिलेगा कम से कम अपने अंदर तो ईमान रहोगे।
तो ठीक है यार, ऑनेस्टी है यहाँ पे, और वो बिल्कुल क्लियरली झूठ बोल सकते थे इस चीज़ के लिए, कोई नहीं पूछने वाला यार। और बिज़नेस में हर किसी को पता है कि हाँ ये चीज़ें ना चाहते हुए भी कभी-कभी करनी पड़ती हैं, गलत हैं बट लेकिन करनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे उन्होंने जो सच बोला तो मैं उनकी तारीफ़ करता हूँ यहाँ पे कि उन्होंने कुछ छुपाया नहीं। और अभिमन्यु का जो कमेंट था, नहीं यार ये कमेंट आ, मुझे नहीं ठीक लगा। ठीक है यार, उन्होंने ऑनेस्टली इस चीज़ का आंसर किया तो बढ़िया यार। और आप बीच बीच में देखोगे ना जो ये रतन और सुष्मिता जी की जो बातचीत चल रही है बैक से, ये एक डिफरेंट जोन में हो रहा है ये वाला ना। <laughs> अब आपको लग रहा होगा कि हम यहाँ पे बैठे हैं और सुष्मिता जी और जो रतन है वो कहीं और बैठ के उनकी ये वाली बातचीत चल रही है। नहीं, ऐसा नहीं है। हम जहाँ पे बैठे थे ना, बिल्कुल उसके ऊपर वाला जो फ्लोर था, बिल्कुल हमें यहाँ से दिख रहा था। अगर हम ऐसे बैक देखें तो हमें बिल्कुल क्लियरली दिख रहा था रतन और सुष्मिता जी वहाँ पे बैठे थे और हमारी सबकी <laughs> बातें भी सुन रहे थे और हम सब वो देख भी रहे थे। जो अभिनव का वहाँ से कमेंट है ना कि हाँ रतन इंप्रेस हुई होगी, वो ऊपर से सब कुछ देखा जा रहा था, वहाँ पे सब चल रहा था ना, वो रतन और सुष्मिता जी सारा देख रहे थे। वो बाद में यानी कि शूट हुआ, वो वाला जितना पोर्शन था ना, वो वाला शूट जो रतन और सुष्मिता जी की बातें नहीं जितनी, वो बाद में किसी टाइम पे शूट हुआ या पहले शूट हुआ, मुझे याद नहीं इस चीज़ का। बट वो सब कुछ यहाँ पे वो दोनों बैठ के ऊपर देख रहे थे। फिर उनकी एंट्री होती है दोनों की बाद में, जब दिखाते हैं कि हाँ वो दोनों आ रहे हैं वहाँ पे, और वो फिर वो एक गेम खेलते हैं सभी के साथ ना, सभी को बारी बारी बिठाया जाता है। इस गेम में ये वाली चीज़ें ना थोड़ी सी आ, वो हो जाती हैं, अजीब हो जाती हैं। मुझे एक्चुअली एग्जैक्टली याद भी नहीं कि इस टाइम पे ऐसा क्यों हुआ था। हम सभी को इन्वॉल्व नहीं किया गया था इस गेम में भी ना, किसी किसी इंसान को पिक किया गया था। जैसे यहाँ पे अभिनव को पिक किया गया, अभिनव को वो आ, कुछ खिलाया गया तो उसने बोला कि हाँ आम पाचक या जो भी उसने बोला कि हाँ वो है। आ, रोहित मित्तल को खिलाया गया, रोहित मित्तल ने वो जवाब दिया कि हाँ वो आ, करेले की चटनी, जितना भी था। ये जो गेम खेलते थे इसमें हर कोई नहीं पिक हुआ था। जैसे मैं इस गेम में नहीं था, राहुल भी इस गेम में नहीं था, तो हम सब नहीं पिक हुए थे इसमें। तो इसमें मैं भी, जैसे मैं इसमें पिक नहीं हुआ था, राहुल भी इसमें नहीं था। तो ये बिल्कुल I think ये मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग या फिर डायरेक्टर के अकॉर्डिंग कुछ कुछ लोगों को ही पिक किया गया ताकि देखने के लिए कि हाँ आ, ये आगे कैसे रिएक्ट करते हैं, या फिर जो चूज़ करना था उनमें उनको नेक्स्ट जो इंसान चूज़ करना है। जैसे लोहा सिंह जी आए थे यहाँ पे, उन्होंने जो तलवार देनी थी अपनी वो किसको देनी है। तो जब ये वाला सारा कंपटीशन हो गया, हमसे बातचीत हो गई, जी हम चार पांच जो इंसान थे, मैं, अभिनव, उसके बाद टी सुरेश, उसके बाद रोहित मित्तल, इधर से दीपक पंडित, शोएब, ये सब हो गए, इन सब से बातचीत हो गई। और जो गेम में भी जितने इन्वॉल्व थे, तो इन सभी का अगर मैं एफर्ट देखूं, इन सभी के अंदर से अगर किसी इंसान को पिक किया जाना चाहिए था, तो ये बहुत सरप्राइजिंग थी चीज़ हमारे लिए कि जिस इंसान को पिक किया गया वो था रोहित मित्तल। और हम सभी इस चीज़ से बहुत ज़्यादा सरप्राइज थे कि यार ये क्यों रोहित मित्तल ने अभी भी आज की डेट में भी अगर मैं देखता हूँ ना उस चीज़ को इमेजिन करके या पूरे शो को देख के, अभी तक जितने एपिसोड हुए उनको देख के, रोहित मित्तल मुझे किसी एंगल से आज तक समझ नहीं आता कि वहाँ पे ऐसा क्या हुआ था कि रोहित मित्तल को वहाँ पे वो तलवार दी गई। जैसे शोएब ने वाला कहा ना कि हाँ मुझे दी जानी चाहिए थी, अगर इस टाइम पे अगर मैं कहूँ कि अगर रोहित मित्तल की जगह अगर शोएब को भी मिल जाती ना तो भी मैं उस चीज़ पे एग्री कर जाता कि हाँ चलो शोएब को दे दी कि उसने वहाँ पे कुछ किया था, एफर्ट की थी लोहा सिंह जी को हराने के लिए। बट रोहित मित्तल को वो स्वॉर्ड देना तो यार टोटली गलत था। वो लॉजिक मुझे नहीं समझ में आया कि वो उन, रोहित मित्तल को वहाँ पे क्यों दी गई। बट चलो उस टाइम पे जो भी डिसीज़न था वो मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग था, या फिर आ, सुदेश बेरी जी को खुद को पर्सनली लगा कि हाँ वो तलवार रोहित मित्तल को दी जानी चाहिए। बट वो डिसीज़न मुझे नहीं पसंद आया था।
आज सुदेश बेरी जी और सुष्मिता जी का रोहित मित्तल को तलवार देने का डिसीजन मुझे काफी अजीब लगा क्योंकि रोहित मित्तल ने ऐसा कुछ भी नहीं किया।
बट चलो उनका डिसीज़न था या मैनेजमेंट का डिसीज़न था, तो रोहित मित्तल को तलवार दी गई। और सभी के जितनों के भी जो कमेंट आ रहे थे ना वो वाले कि हाँ कोई नहीं सोच रहा था कि हाँ रोहित मित्तल को वो तलवार मिलेगी या फिर दी जानी चाहिए।
क्या सोच के दिया है मेरे को पता नहीं, लेकिन आज रोहित मित्तल जी ऐसा कुछ ऐसा कुछ नहीं किया था कि जिसके लिए उनको तलवार मिलना चाहिए था।
वो इसीलिए कमेंट आ रहे थे सभी के कि सभी सरप्राइज थे यार कि ऐसा कैसे हो गया।
और काफ़ी।
इसके बाद जैसे ही लोहा सिंह जी और सुष्मिता जी जैसे ही यहाँ से हमसे विदा लेते हैं, उसके बाद अनाउंस होता है एलिमिनेशन जोन। हम सभी को जाना है एलिमिनेशन जोन में और आज फिर से कोई इंसान एलिमिनेट होने वाला है।
तुम में से किसी एक की विदा होने।
तो वही फिर से एकदम क्वेश्चन मार्क, साइलेंस कि आज कौन। और यहाँ पे भी ना आप देखोगे जैसे जब हम एलिमिनेशन जोन में पहुँचते हैं तो ऑन the spot आपने देखो कि वो दिखाते हैं कि कुणाल से जो सा वहाँ पे वो पूछते हैं कि हाँ आपको क्या लग रहा है, वो बाकियों का नहीं दिखाया, वो बाकियों से पूछते थे, जो ऑन the spot पूछते थे ना, तो यार वहाँ पे तो सभी की हालत ख़राब हुई होती, सभी फिंगर क्रॉस ही कर रहे होते थे कि यार आज हमें ना जाना पड़े। और आज हमें ना जाना पड़े का भी रीज़न ना सभी को इसीलिए लगता था कि यार एटलीस्ट हमें इंटरेक्ट करने का मौका तो मिले, हमें बात करने का मौका तो मिले, उसके बाद जो भी जिसका जो फैसला होगा ठीक है यार, वहाँ पे रहना तो किसी एक इंसान को ही लास्ट में।
और डर इस चीज़ का रहेगा कि अगर एलिमिनेशन हो गया और रतन के साथ टाइम भी नहीं मिल पाया तो मुझे नहीं लगता कि मैं इतनी दूर से आया हूँ और दूर से आने का कुछ तो फ़ायदा होना चाहिए कि।
तो कुणाल से भी वहाँ पूछा गया, कुणाल ने भी ये बोला कि हाँ फिंगर क्रॉस की I hope कि आज मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा।
मैं बस I am keeping my fingers crossed और प्रार्थना करता हूँ कि इस बार मैं सुरक्षित रहूँ।
तो जैसे हम एलिमिनेशन जोन में पहुँचते हैं तो आज तो हमें ना बिल्कुल भी हो जाता है ना, एक परसेंट भी आइडिया नहीं था कि यहाँ से कौन जाएगा। जैसे पिछले एपिसोड में मैंने बताया कि पिछले एपिसोड में हमें बहुत क्लियर था कि गौरव जग्गी, टी सुरेश और सुधांशु, ये तीन इंसान हैं कि इन तीनों में से कोई भी जा सकता है। बट आज वाले एपिसोड में ना हमें यार कोई भी आइडिया नहीं था कि कौन जाएगा। बिल्कुल ऐसा था कि आज कुछ भी हो सकता है, आज आज कोई भी जा सकता। उसके बाद जैसे जैसे वो अनाउंस करते हैं ना कि ये ये लोग सेफ़ है वहाँ पे, हम सभी एक एक करके जब एक तरफ से दूसरी तरफ सेफ़ साइड पे जाना शुरू करते हैं, उसके बाद जब लास्ट में जब वहाँ पे लोग बच जाते हैं और जब ये अनाउंस होता है कि आज कुणाल का सफ़र यहीं ख़त्म होता है, यार वो बहुत शॉकिंग था हर किसी के लिए। अभी भी आ, मेरा जो दूसरा चैनल है इस पर जितने लोगों कमेंट आते हैं ना, वो बोलते हैं कि हाँ कुणाल आ, को नहीं जाना चाहिए था। मैं पर्सनली भी ये सोचता हूँ कि हाँ कुणाल को उस मोमेंट पे नहीं जाना चाहिए था। कितने लोगों के यहाँ पे रिएक्शन थे कि यार हम नहीं सोच रहे थे कुणाल का भी, और कुणाल ने भी जो खुद का वहाँ पे अपना रिएक्शन दिया कि उसने बोला कि हाँ जो नॉन डिज़र्विंग है कुछ लोग ऐसे जो वहाँ पे अभी भी हैं और उसको लगता है कि हाँ अगर ऐसा ही है तो उसको चले जाना चाहिए। चलो उसका अपना पर्सनल थॉट है इस चीज़ के लिए, बट ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग था यार हम सभी के लिए। अब इस चीज़ में ना यहाँ पे जो एक चीज़ कट हो गई है, एडिट हो गई, जो कुणाल की कन्वर्सेशन थी ना जो रतन के साथ, वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। और जो रतन ने इस कुणाल के एलिमिनेशन के बाद जो बताया ना कि जब वो बात करता था या जो वहाँ पे अपने आप को प्रेजेंट करता था, वो बहुत चीज़ फेक लगती थी। वो चीज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट है यार।
कुणाल
आप जब वहाँ पे आए हो, आप आप ही रहो, आप अपने आप को फेक करने की कोशिश ना करो।
अभी भी आप मुझे फॉर्मल लग रहे हो। अभी लग रहा है आप जैसे मुझे ऐसा पता क्या लगता है जैसे एक सीन परफॉर्म कर रही हूँ मैं किसी एक्टर के साथ और मैं उसको जानती नहीं हूँ।
जैसे अभी मैंने गौरव भाई का एग्जांपल दिया, गौरव भाई ने जो अपने बारे में जो था उन्हें सच बोल दिया, तो आप सच बोलो। अब यहाँ पे मैं भी रतन को लगा कि हाँ ये इंसान अपने आप को फेक कर रहा है या फिर सिर्फ एक झूठा दिखावा कर रहा है आ, कुछ और प्रिटेंड करने का, तो वो Reason एक हो सकता है।
शायद जा सकता शायद डेट पे मैं कुछ ऐसा बोल दिया शायद उन्हें हर्ट किया हो या I I don't.
बाकी हमारे अकॉर्डिंग हमें किसी को नहीं लगा था कि कुणाल वहाँ से एलिमिनेट होना चाहिए, और
Rohit.
तो ऊ समुंदर पार से यहाँ हमरे गुच्चा खात सामने आया।
कुणाल को हम सभी मानते थे यार ये ये डिज़र्विंग इंसान है। बट मुझे नहीं पता था इस चीज़ का। राहुल ने इस चीज़ का जिक्र मुझे पहले भी किया था कि कुणाल मूवीज़ में काम करता है, सीरियल भी करता है, स्टार के सीरियल में करता है, और वो कृष्ण जी के रोल, उसका कोई रोल था जो बहुत फेमस रोल था। तो ये वाली सारी चीज़ें थी, उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को वही लग रहा था कि यार ये भी एक टीवी वाला बंदा है, ये टीवी में करता है, काम करता है, तो ये ज़्यादा डिज़र्विंग है रतन के लिए। बट I think यही वाली चीज़ वहाँ पे ऑपोजिट हो गई उसके लिए कि वो अपने आप को सही में जो कुणाल है वो वहाँ पे दिखा ही नहीं पाया, वो टीवी सीरियल वाला कुणाल ही वहाँ पे अपने आप को प्रिटेंड करता रहा। या पता नहीं, देखो मैं जस्ट एक यहाँ पे अज्यूम ही कर रहा हूँ, एक अजम्पशन ही है मेरी।
जो रतन का लास्ट में जो कमेंट आया उसकी उससे। बाकी हमें यार, मैं आज भी आज की डेट में कह रहा हूँ, हमें नहीं लगता था किसी भी हालत में कि कुणाल को एलिमिनेट वहाँ से होना चाहिए। बाकी वही फिर से बात आती है कि हाँ यार, फ़ैसला रतन का और मैनेजमेंट का, जो भी उनका जो कोडिसन था या रतन का टोटली फ़ैसला था, जो रतन ने किया अपने अकॉर्डिंग वो बिल्कुल सही किया, वो सही फ़ैसला था, बट हमारे अकॉर्डिंग वो एक शॉकिंग डिसीजन था। तो कुणाल यहाँ से एलिमिनेट हो गया। तो धीरे धीरे करके सब यहाँ से एलिमिनेट होते जा रहे हैं, धीरे धीरे हम सबका नंबर आने वाला है। तो ये डर लगता था यार, फिर वही कुणाल चला गया, हम मिल भी नहीं पाए उसे। तो धीरे धीरे करके यार हम सब भी एलिमिनेट होने वाले हैं। तो ये वाला एपिसोड होता है यहाँ पे ख़त्म। अब जो नेक्स्ट एपिसोड है ना यार, नेक्स्ट एपिसोड बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट एपिसोड है शोएब के रिगार्डिंग। जो अभी तक जितने क्वेश्चन आते हैं ना लोगों के कि शोएब बहुत अच्छा था, शोएब अच्छा था, ये था, जो सेकंड सॉरी जो नेक्स्ट एपिसोड में ना जितने लोगों के ये वाले परसेप्शंस है ना कि हाँ शोएब बहुत अच्छा था, जो नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूँ ना, आपके सारे परसेप्शन सब धरे के धरे रह जाएंगे, सब गलत हो जाएंगे। अब आप जो ऑन स्क्रीन देखते हो ना, आपको बहुत अच्छा लगता है देखने के लिए, जब एक्चुअल में जो इंसान है ना वो आप जब उसके साथ रहते हो ना, साथ उठते बैठते हो, तभी आपको पता लगता है। नेक्स्ट एपिसोड में आपको बताऊंगा। और नेक्स्ट एपिसोड में ना बहुत बड़ा झोल है एक, बहुत मतलब कि ना ग्लिच है एक बहुत ज़्यादा, वो मैं आपको बताऊंगा कि नेक्स्ट एपिसोड जो दिखाया गया वो नेक्स्ट एपिसोड वैसा नहीं था। तो उसके लिए थोड़ी वेट करना, नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि हाँ क्या ग्लिच था, क्या वहाँ पे दिखाया गया और एक्चुअल में हुआ क्या था। तब तक के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तब तक के लिए खुश रहिए, ख्याल रखिए, जय हिंद।